नमस्कार बच्चों, आइए हम अगले भाग में चलते हैं। और यहाँ पर मैंने एक क्वेश्चन लिखा हुआ है, if sine theta plus cos theta equal P के है and sec theta plus cosec theta equal Q के है, तो हमें शो करना होगा कि क्यू ब्रैकेट से बाहर है, P square minus one equal होगा टू पी के। ठीक है, यानी पी पी जो यहाँ है तो इसका मतलब पी की वैल्यू के इक्वल भी हो सकता है। आइए सॉल्यूशन हम इसका करते हैं। देखिए हमारे पास जो गिवन है वो है we have we have हम सबसे पहले एल एच एस ले लेते हैं, एल एच एस। ठीक है बच्चों, ये देखिए हमारे पास क्या है, ये पी स्क्वायर माइनस वन। हमें इसको सोल्व करना होगा, हमें इस लेफ्ट हैंड साइड को सोल्व करना होगा और राइट हैंड साइड के इक्वल लेके आना होगा। देखिए बच्चों, अब यहाँ पर जो क्यू लिखा है तो आप क्यू की जगह क्यू की वैल्यू लिखेंगे। ठीक है बच्चों, क्यू की जगह क्यू की वैल्यू लिख देंगे। देखिए क्या लिखा है, क्यू की value sec theta plus cosec theta. ठीक है बच्चों, मैं इसको ब्रैकेट में बना लेता हूँ और एक यहाँ पर मैं दूसरा ब्रैकेट तैयार कर लेता हूँ, ये बड़ा ब्रैकेट में लगा लेता हूँ। यहाँ पर लिखा पी स्क्वायर, पी क्या है हमारा, देखिए पी, ये पूरा पी है बच्चों, ए ये रहा, ये पूरा पी है, तो इसका स्क्वायर यानी sine theta plus cos theta, ए ये मैंने इसका स्क्वायर लगा लिया। ठीक है, फिर आगे लिखा है माइनस वन, ये मैंने ब्रैकेट बंद कर दिया। अब हम इसको सोल्व करेंगे और सोल्व करने के बाद इस टू पी के इक्वल लेके आएंगे। ठीक है बच्चों, अब यहाँ पर अगर हम देखें सेक थीटा क्या होता है, तो सेक थीटा को हम यहाँ पे लिख सकते हैं one by cos theta plus, और कोसेक थीटा क्या होगा, वन बाई साइन थीटा। ये ब्रैकेट में मैं बंद करता हूं और यहाँ पर हम देख रहे हैं कि a plus B square का फॉर्मूला हम इसमें अप्लाई कर सकते हैं। क्या होता है, a square plus b square plus two a b b और ये माइनस वन। ठीक है, और मैंने ब्रैकेट बंद कर दिया। ठीक है बच्चों, कर सकते हैं हम ऐसा। आइए अब देखते हैं। देखिए अभी आप ना इसको आप क्रॉस मल्टीप्लाई भी कर सकते हैं, साइन को वन के साथ, साइन थीटा कोस को वन के साथ, कोस थीटा, और दोनों को आपस में किया तो साइन थीटा कोस थीटा, ये आ गया, ये मैंने ब्रैकेट में रख लिया। ठीक है बच्चों, आइए अब हम इसको देखो, sine square plus cos square किसके इक्वल होगा, वन के इक्वल होता है, ठीक है, plus two sine theta cos theta, ये मैंने लिख लिया, और माइनस वन यहाँ पर, ठीक है बच्चों। अब देखिए माइनस वन और इधर ये प्लस वन है तो कट, ये तो माइनस हो जाएंगे, माइनस प्लस माइनस हो जाते हैं, ठीक है बच्चों। आइए आगे करते हैं इसको, मैं यहाँ पर लिख लेता हूँ साइन थीटा प्लस ये देखिए कोस थीटा, यहाँ पर साइन थीटा कोस थीटा, ये मल्टीप्लाई की फॉर्म में है, ठीक है। और मैं यहाँ पर अगर चाहूँ तो मल्टीप्लाई लिख सकता हूँ, ऐसे ऐसे हम आप लिख सकते हैं two sine theta cos theta, ठीक है बच्चों। अब आपको यहाँ पर देखिए ये मल्टीप्लाई की में है, मल्टीप्लाई में न्यूमरेटर से डिनोमिनेटर कट जाते हैं, साइन से साइन, क्योंकि दोनों मल्टीप्लाई में साइन कोस से ये साइन कोस हम काट सकते हैं, तो क्या बच गया यहाँ पर, अगर मैं टू और ये लिख लेता हूँ ब्रैकेट में sine theta plus cos theta, ठीक है। और हमें क्या प्रूव करना था, हमें जो प्रूव करना था वो ये करना था, देखो मैं ऊपर दिखाता हूँ टू पी। अब बच्चों टू तो आ गया, ठीक है ना, और अगर मैं इसको यहाँ पे ऐसे लिख दूँ तो इक्वल टू पी। अब आप कहेंगे पी, अब याद कीजिए मैं इधर लिख देता हूँ पी इक्वल क्या है, पी इक्वल है, अगर आप क्वेश्चन में देखेंगे sine theta plus cos theta, ये पी के इक्वल है, ठीक है। अब यहाँ पर sine theta plus cos theta लिखा था, तो ये sine theta plus cos theta किसके इक्वल है, पी के, तो मैं इसकी जगह पी लिख दिया मैंने, तो टू पी हो गया, ये मैंने टू पी, तो ये आपका क्वेश्चन हो गया बच्चों, ठीक है। मुझे उम्मीद है कि ये आपको समझ में आ गया होगा। अगर आपके इस वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, अपने दोस्तों को सिखाएं, ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिए बच्चों, मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, ठीक है बच्चों। मैं अगले के आगे भाग में मैं एक और एग्जाम्पल आपको एक्सप्लेन करूंगा, तब तक के लिए धन्यवाद।